वसूलों पे अगर आँच आए तो टकराना जरूरी है, वसूलों पे अगर आँच आए तो टकराना जरूरी है, जो जिंदा हो तो जिंदा नजर आना जरूरी है। और कौन बताए इन नए उम्र की खुदमुख्तारियों को कि कहाँ से बच के चलना और कहाँ जाना जरूरी है। तो स्टूडेंट्स, इस समय सबसे ज़्यादा आपके लिए पढ़ना जरूरी है और पढ़ाई करेंगे कैसे, उसके लिए आपका targetgurukul app पे आपका अपना कोर्स सारथी बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहा है। सभी बीकॉम 4th semester के स्टूडेंट्स का, जो कानपुर यूनिवर्सिटी के हैं, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के हैं, आगरा यूनिवर्सिटी के हैं या गोरखपुर यूनिवर्सिटी के हैं या फिर आप लखनऊ यूनिवर्सिटी के हैं, आप सभी के लिए आपका अपना कोर्स सारथी इंतजार कर रहा है बड़ा ही बेसब्री से। तो उतने ही बेसब्र आप बन जाइए अपने सेमेस्टर एग्जाम की तैयारी को लेके। चलिए स्टूडेंट्स, तो आज ये वीडियो आपको यूट्यूब पे मिलने वाला है जिसमें हम आप डिस्कस करेंगे कि इनकम टैक्स के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं एंड डेफिनेटली ये क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर, अ, अ, पेपर में आए हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, income tax act was passed in. Income tax act कब पास हुआ था? एक मिनट, इनकम टैक्स एक्ट कब पास हुआ था? तो आप सभी को पता होगा इनकम टैक्स एक्ट पास हुआ था 1961 में। कब पास हुआ था दोस्तों? इनकम टैक्स एक्ट पास हुआ था 1961 में, 1961 में। हिंदी में आयकर अधिनियम वर्ष में पारित किया गया था, तो आयकर अधिनियम 1961 ये जो वर्ष है उसमें पारित किया गया था। सबसे पहले आपको ये समझना है, इनकम टैक्स की एक कहानी है अपनी, जिससे काफी क्वेश्चंस आपके सेमेस्टर एग्जाम में बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन बनता है कि बताइए हमारे देश में पहली बार, क्या हमारे देश में पहली बार, पहली दफा इनकम टैक्स कब लगा था? तो फर्स्ट इनकम टैक्स लगाया गया था हिंदुस्तान में 1860 में, यानी 1860 में। किसके द्वारा लगाया गया था? तो उस इंसान का नाम था सर जेम्स विल्सन। क्या नाम था दोस्तों? Sir James Wilson. इनके द्वारा पहली दफा हिंदुस्तान में आयकर लगाया गया था, इनकम पे टैक्स लगाया गया था। किस सन में? 1860 में। इसके बाद हमारे देश में जब ब्रिटानी हुकूमत थी, ब्रिटेन की सरकार थी, ब्रिटेन गवर्नमेंट थी, तो उस समय 1918 में, 1918 में और 1922 में दो अलग-अलग इनकम टैक्स पास किए गए। एंड फाइनली एक समय के बाद हमारा हिंदुस्तान अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद हुआ और हिंदुस्तान का अपना इनकम टैक्स एक्ट पास किया गया 1961। तो क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से फॉर्मुलेट हो सकता है कि बताइए इंडिपेंडेंट इंडिया का इनकम टैक्स कब पास हुआ? तो इंडिपेंडेंट यानी स्वतंत्र भारत का इनकम टैक्स पास किया गया था 1961 में। इससे पहले हिंदुस्तान में इनकम टैक्स पास किया गया था, लेकिन वो ब्रिटेन गवर्नमेंट के द्वारा पास, पास किया गया था। कौन-कौन से ईयर्स थे? 1918 यानी 1918 और 1922। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, the income tax act came into force on. Income tax act force में कब आया था? हिंदी में आयकर अधिनियम कब लागू हुआ था? ध्यान से समझिएगा, इनकम टैक्स एक्ट पास तो हो गया था 1961 में, लेकिन इनकम टैक्स लागू हुआ था फर्स्ट अप्रैल 1962 से, और फर्स्ट अप्रैल 1962 से इनकम टैक्स के रूल्स भी एप्लीकेबल हो गए थे। क्या एप्लीकेबल हो गए थे? Income tax rules. याद रखिएगा, अगर एग्जाम में क्वेश्चन बने कि इनकम टैक्स एक्ट पास कब हुआ था तो 1961 में हुआ था, लेकिन इनकम टैक्स लागू कब हुआ था, फोर्स में कब आया था आयकर अधिनियम, तो वो हुआ था 1 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ से फर्स्ट अप्रैल 1962 से। और इसी ईयर में 1962 में ही इनकम टैक्स रूल्स को बनाया गया था। किस ईयर में? 1962 में इनकम टैक्स रूल्स यानी आयकर अधिनियम संबंधी नियमों को बनाया गया था। ठीक है, चलिए अगला है question number third, income tax is a. तो इस पे मैंने आपको सबसे पहले लेक्चर में ही बताया था, जो इंट्रोडक्शन लेक्चर था आपका इनकम टैक्स का, कि इनकम टैक्स हमारे देश में एक डायरेक्ट टैक्स है, एक प्रत्यक्ष कर है। क्या है? इनकम टैक्स एक डायरेक्ट टैक्स है, यानी आय कर एक प्रत्यक्ष कर है। प्रत्यक्ष कर कौन सा होता है? एक ऐसा कर, एक ऐसा टैक्स जिसका बर्डन आप शिफ्ट नहीं कर सकते हैं, जिस पे टैक्स लगाया गया है वही इंसान टैक्स पे करेगा, उसको हम इनकम टैक्स कहते हैं। और एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स, जिसका सबसे अच्छा एग्जांपल है जीएसटी। तो जीएसटी अगर पूछा जाए जीएसटी क्या है, तो जीएसटी एक इनडायरेक्ट टैक्स है, लेकिन इनकम टैक्स क्या है, तो इनकम टैक्स एक डायरेक्ट टैक्स है। ठीक है, चलिए अगला question number four, income tax rates, rates are fixed in. Income tax की दरें कब तय होती हैं? तो इनकम टैक्स के जो रेट्स होते हैं, उनकी जो दरें होती हैं, उनकी जो रेट्स होते हैं वो फिक्स होते हैं हर साल एनुअल फाइनेंस एक्ट में। कहाँ फिक्स होते हैं? एनुअल फाइनेंस एक्ट में। इसकी भी कहानी मैंने आपको बताई थी कि हर साल हमारे देश में जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, तत्कालीन वित्त मंत्री होते हैं, वो पार्लियामेंट में यानी विधानसभा में, लोकसभा में और राज्यसभा में एक बिल पेश करते हैं जिसको आप लोग बजट कहते हैं। उसमें से एक अलग ही हिस्सा होता है बजट का, जिसका नाम होता है फाइनेंस बिल। क्या नाम होता है दोस्तों? Finance bill. जब ये फाइनेंस बिल दोनों सदनों से पास हो जाता है, यानी पार्लियामेंट से पास हो जाता है, पार्लियामेंट का मतलब लोकसभा और राज्यसभा से पास कर दिया जाता है, फिर फाइनली ये बिल पहुंचता है प्रेसिडेंट के पास, देश के राष्ट्रपति के पास, और देश के राष्ट्रपति की सहमति ली जाती है, एसेंट लिया जाता है। और जब देश के राष्ट्रपति की एसेंट यानी सहमति मिल जाती है तो ये इनकम टैक्स, ये जो फाइनेंस बिल है, ये फाइनेंस एक्ट में परिवर्तित हो जाता है। और फाइनेंस एक्ट में जो भी इनकम टैक्स रेट्स डिटरमाइन किए जाते हैं, उसी इनकम टैक्स रेट पे उस असेसमेंट ईयर में टैक्स का कैलकुलेशन किया जाता है। ठीक है, और ये हर साल आता है। अगला है question number five, there are dash heads of income. Income के कितने हेड्स हैं? तो इनकम के आपके पांच हेड्स होते हैं। कौन कौन से हेड्स होते हैं मैं आपको बता देता हूं। इनकम के दोस्तों पांच हेड्स होते हैं। There are five heads of income. Hindi में इनकम के पांच प्रमुख स्रोत हैं। कौन कौन से स्रोत हैं? पहला होता है इनकम फ्रॉम सैलरी। क्या होता है? Income from salary. दूसरा होता है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। तीसरा होता है profit and gains of business and profession, जिसको पीजीबीपी शॉर्ट में कहा जा सकता है, PGBP, profit and gains of business and profession. चौथा इनकम होता है आपका कैपिटल गेन्स, और पांचवा होता है आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस।
ठीक है, चलिए याद रखिएगा हमेशा कि जो आपका इनकम टैक्स है, इनकम टैक्स है उसमें इनकम के पाँच सोर्सेज डिटरमाइन किए गए हैं जिस पे टैक्स लगता है। कौन कौन से सोर्सेज हैं? इनकम फ्रॉम सैलरी यानी आपके वेतन से आया हुआ आय, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आपके घर का जो संपत्ति है उससे आया हुआ आय, तीसरा है profit and gains of business and profession मतलब किसी पेशा और किसी व्यवसाय से कमाया गया प्रॉफिट यानी लाभ या फिर गेन्स, ठीक है। तीसरा है कैपिटल गेन्स मतलब आपने कोई संपत्ति बेची है, कोई फिक्स्ड एसेट बेचा है और उससे आपको कोई प्रॉफिट जनरेट हो रहा है तो उस प्रॉफिट पे भी आपका टैक्स लगेगा, जिसको हम हाउस प्रॉपर्टी टैक्स कहते हैं, सॉरी कैपिटल गेन टैक्स कहते हैं, सॉरी क्या हो जाएगा कैपिटल गेन टैक्स। अगला income from other sources. Income from other sources का मतलब क्या है कि अगर कोई इनकम इन चार सोर्सेज में नहीं आ रहा है, अगर कोई आय इन चार स्रोतों में कवर नहीं हो रही है तो वो पांचवें स्रोत में होती है, उसका नाम क्या है? इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। चलिए अगला question number six, a person with the age of dash or more is considered as super senior citizen as per income tax act. तो ये मैंने आपको वन शॉट रिवीजन जो आपको यूट्यूब पे अपलोड किया उसमें भी बताया है। साथ ही साथ मैंने आपको जो बच्चे सारथी ज्वाइन किए हैं, अभी आई थिंक एक हज़ार से अधिक स्टूडेंट सारथी ज्वाइन कर चुके हैं। आप अभी तक सारथी ज्वाइन नहीं किए हैं तो आपके लिए बड़ा ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है मात्र 20 दिनों में अपने सेमेस्टर एग्जाम की तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से करने की। तो जल्दी से जाइए, तुरंत टारगेट गुरुकुल मोबाइल ऐप को डाउनलोड करिए और सारथी को ज्वाइन करिए, क्योंकि सारथी में ही ऐसी ताकत है, ऐसी शक्ति है, ऐसा सामर्थ्य है जो आपके सेमेस्टर एग्जाम की नैया को पार लगा सकता है, आपके सेमेस्टर एग्जाम में बहुत ही बेहतरीन नंबर लाने में आपकी मदद कर सकता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन पूछा गया है छठवां, इसको मैंने आपको बताया था सारथी वाले स्टूडेंट्स को भी और इसके साथ साथ वन शॉट में भी, कि एक ऐसा इंसान जिसकी एज अस्सी साल है या उससे ज्यादा हो, उस इंसान को सुपर सीनियर सिटीजन कहा जाता है। तो क्या क्या हो जाएगा इसका आंसर? सी, दैट इज एटी। कोई भी ऐसा इंसान जिसकी उम्र अस्सी साल या उससे ज्यादा हो, अस्सी साल या उससे ज्यादा हो, उसको हम क्या कहेंगे? Super senior citizen. कोई ऐसा इंसान जिसकी उम्र साठ से अस्सी साल के बीच में हो, मतलब साठ साल से ज्यादा हो लेकिन अस्सी साल से कम हो, उस इंसान को कहते हैं सीनियर सिटीजन, याद रखिएगा। और इन सभी के लिए एग्जेम्पशन लिमिट होती है। क्या होती है? एग्जेम्पशन लिमिट होती है सुपर सीनियर सिटीजन के लिए और सीनियर सिटीजन के लिए। सबसे अधिक एग्जेम्पशन मिलता है सुपर सीनियर सिटीजन को जिसकी उम्र अस्सी साल से अधिक है, अस्सी साल से अधिक है, ठीक है, या फिर अस्सी साल है, उसको ज्यादा एग्जेम्पशन मिलता है। और जिसकी उम्र साठ साल से अधिक है लेकिन अस्सी साल से कम है, उसको हम सीनियर सिटीजन कहते हैं और उसको भी एग्जेम्पशन मिलता है, लेकिन सुपर सीनियर सिटीजन से कम एग्जेम्पशन मिलता है इनकम टैक्स। ठीक है, चलिए अगला question number seven, the minimum exceptional limit of income is. जो मिनिमम एक्सेप्शनल लिमिट है इनकम की वो क्या है? तो मिनिमम एक्सेप्शनल लिमिट इनकम की अभी हिंदुस्तान में ढाई लाख है। क्या है? यहाँ पे तीन लाख दिया है जो कि पुराने फाइनेंस एक्ट के हिसाब से है। इस समय मिनिमम जो एक्सेप्शन लिमिट है इनकम की वो ढाई लाख है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है। ठीक है, अगला है question number eight, rebate of income tax is defined as per section. जो रिबेट है, रिबेट मतलब होता है हिंदी में छूट, तो छूट को कहाँ डिफाइन किया गया है, छूट को कहाँ परिभाषित किया गया है? इनकम टैक्स एक्ट में, यानी आयकर अधिनियम में। तो छूट को डिफाइन किया गया under article sorry section 87 A। कहाँ डिफाइन किया गया? सेक्शन 87 ए में डिफाइन किया गया किसको? छूट को, यानी रिबेट को। रिबेट क्या होता है? तो एक तरह से इनकम टैक्स की छूट होती है जो आप क्लेम कर सकते हैं। चलिए अगला question number nine, section two subsection nine of income tax deals with. तो ये भी मैंने आपको बताया था, जो सारथी के स्टूडेंट्स हैं मैंने आपको स्पेशली बताया था असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर। असेसमेंट ईयर किसे कहते हैं, उसका सेक्शन कौन सा है, प्रीवियस ईयर किसे कहते हैं, उसका सेक्शन कौन सा है, और इनकम किसे कहते हैं, उसका सेक्शन कौन सा है। देखिए वही से क्वेश्चन आ रहे हैं जो थियरीज आपके सारथी में पढ़ाए गए हैं। चलिए तो सेक्शन टू सबसेक्शन नाइन जो है इनकम टैक्स एक्ट का, वो डील करता है असेसमेंट ईयर से, यानी निर्धारण वर्ष से। हिंदी में याद रखिएगा, आयकर की धारा जो है, धारा दो नाइन, धारा दो नौ डील करती है किससे? निर्धारण वर्ष से, असेसमेंट ईयर से। अगला question number ten, assessment year is the period of twelve month commencing from dash every year. तो आप सभी को पता है भाई, फाइनेंशियल ईयर का कहानी पूरा बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं क्लास इलेवन ट्वेल्थ से, और असेसमेंट ईयर और जो प्रीवियस ईयर होता है वही वहां पे भी सेम कहानी होती है फाइनेंशियल ईयर की। पूछा गया कि असेसमेंट ईयर बारह महीने का होता है, जो कि कब शुरू होता है? तो असेसमेंट ईयर बारह महीने का होता है और ये शुरू होता है एक अप्रैल से और खत्म कब होता है? इकतीस मार्च को। कब खत्म होता है दोस्तों? इकतीस मार्च को खत्म होता है। कौन सा ईयर? असेसमेंट ईयर शुरू होता है एक अप्रैल से और खत्म होता है इकतीस मार्च को। हिंदी में निर्धारण वर्ष एक अप्रैल से शुरू होता है और ये बारह महीनों की अवधि में हर साल आता है। इसके साथ साथ ये इकतीस मार्च को खत्म होता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। बाकी अगला है question number eleven, when the income earned in any year is taxed in the same year it is called. ध्यान से, हिंदी में जब एक वर्ष में अर्जित आय पर उसी वर्ष में कर लगाया जाता हो तो उसे क्या कहा जाता है? मतलब जिस इनकम में, जिस ईयर में आपने इनकम कमाई, फॉर एग्जांपल आपने इनकम जो है वो 2022-23 में कमाई और टैक्स भी 2022-23 में ही लगा लिया जाता है, तो उस टैक्स को हम क्या कहते हैं, उस इनकम को हम क्या कहते हैं? यहाँ पे आपको एक कंसेप्ट समझना पड़ेगा। आप तो सोचेंगे सर जिस ईयर में इनकम कमाएंगे उसी ईयर में ना टैक्स देंगे, तो बिल्कुल भी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसीलिए इनकम टैक्स में असेसमेंट ईयर का और प्रीवियस ईयर का एक कंसेप्ट दिया गया है। ये इसका कंसेप्ट क्या है कि आप कमाते इनकम प्रीवियस ईयर में है, मतलब आप कमाएंगे इनकम पिछले साल और उस इनकम पे टैक्स लगाया जाएगा अगले साल, जो कि प्रीवियस ईयर से नेक्स्ट ईयर होता है, जिसको हम असेसमेंट ईयर कहते हैं। तो नॉर्मली इनकम टैक्स में क्या होता है, आप कमाते ईयर, आप कमाते इनकम है इस साल और टैक्स लगता है उस, उस पे अगले साल। फॉर एग्जाम्पल आप इनकम कमाए 2021-22 में और उस पर टैक्स पता है कब लगेगा? 2022-23 में। तो 21-22 क्या हो गया आपका प्रीवियस ईयर और 22-23 क्या हो गया, ये हो गया आपका असेसमेंट ईयर।
नॉर्मली ये कंडीशन होता है, लेकिन कुछ एक्सेप्शनल कंडीशन भी है जिसका क्वेश्चन बात कर रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि मान लीजिए आपने इनकम इसी साल कमाई, उस पर टैक्स भी इसी साल लग गया, तो इस प्रकार के इनकम को हम क्या कहते हैं? तो इस प्रकार के इनकम को हम एसिलरेटेड इनकम और एसिलरेटेड असेसमेंट कहते हैं, हिंदी में त्वरित मूल्यांकन कहते हैं। कोई ऐसा इनकम जो आपने इस साल कमाया और उस पर उसी साल गणना की गई इनकम टैक्स की, इनकम टैक्स लिया गया आप पे उस इनकम पे उसी साल, तो उसको कहा जाएगा एसिलरेटेड असेसमेंट, त्वरित मूल्यांकन। हिंदी में तो नाम ही स्पष्ट है, त्वरित मतलब तुरंत, एक ऐसा मूल्यांकन इनकम का जिसमें आप जिस साल इनकम कमा रहे हैं उसी साल उसका मूल्यांकन करके आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अगला question number 12, surcharge is levied when the total income exceeds. Surcharge यानी अभी अधिभार कब लगाया जाता है? जब कुल आय डैश से अधिक हो जाती है। तो जो सरचार्ज की लिमिट है वो मैंने आपको पढ़ाई थी, अगर आपको याद होगा तो सरचार्ज की लिमिट मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाई थी, जिसमें आपको अलग अलग सरचार्ज पढ़ाया था कि सरचार्ज कंपनी पे अलग लगता है, सरचार्ज इंडिविजुअल पे अलग लगता है। यहाँ पे पूछा गया कि सरचार्ज इंडिविजुअल पे कब लगेगा, तो इंडिविजुअल पे तो सरचार्ज तब लगने लगता है ना जब उसकी इनकम 50 लाख या उससे अधिक हो जाती है। लेकिन यहाँ पे 50 लाख का ऑप्शन दिया नहीं है तो 1 करोड़ के ऑप्शन पे टिक कर देंगे, क्योंकि सरचार्ज 50 लाख के अधिक के इनकम पे भी लगता है, 1 करोड़ पे भी लगता है, उसमें अलग अलग रेट्स होते हैं सरचार्ज के। अब आप कहेंगे सर ये सरचार्ज क्या है, तो सरचार्ज का मतलब होता है additional tax on tax, tax पे लगा हुआ टैक्स, मतलब आपने जो टैक्स पे किया है उस टैक्स पे भी सरकार अलग से टैक्स लगाती है, उसको हम सरचार्ज कहते हैं। और जनरली ये टैक्स लगाया जाता है उन लोगों के लिए जो बहुत ज्यादा पैसा कमा रहा है। इसीलिए हिंदुस्तान में कहा जाता है कि हम इतना टैक्स पे करते हैं कि मेरी आधी कमाई तो टैक्स में ही चली जाती है। 30% इनकम टैक्स ले लेता है, 18% आप जीएसटी ले लेते हैं, 48% यही खत्म। और उस ऊपर से सरचार्ज लगता है, 30% तो नॉर्मल रेट है, इसके अलावा सरचार्ज अलग से लगता है। ठीक है, तो याद रखना है आपको कि जो सरचार्ज होता है वो लेवी किया जाता है अगर किसी इंडिविजुअल की इनकम 50 लाख से अधिक है, 1 करोड़ से अधिक है, तो उसका रेट बढ़ जाता है सरचार्ज का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13 है, educational cess it charges at the rate of, शैक्षिक उपकर डैश की दर से लगाया जाता है। तो जो आपका एजुकेशनल सेस होता है वो लगाया जाता है at the rate of 3%। याद रखिएगा एजुकेशनल सेस हमेशा लगाया जाता है at the rate of 3%, तीन परसेंट यानी 3% की दर से आपके ऊपर शैक्षिक जो सेस होता है, शैक्षिक जो उपकर होता है वो लगाया जाता है। चलिए अगला question number 14, as per income tax act person includes, मतलब इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से पर्सन में क्या क्या आता है। तो मैंने आपको इनकम टैक्स में जो सारथी के स्टूडेंट्स होंगे पर्सन की डेफिनेशन बड़ी बारीकी से और पूरा एक लेक्चर में मैंने आपको केवल पर्सन का डेफिनेशन बताया है, क्योंकि पर्सन के डेफिनेशन से पिछले साल भी क्वेश्चन आया है और यहाँ पे जो एमसीक्यूज, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, ऐसे ही एमसीक्यूज आपके एग्जाम में बनते हैं, वहां पे भी क्वेश्चन पूछा गया।
मतलब आप समझ सकते हैं कि पर्सन कितना इंपॉर्टेंट है, असेसमेंट ईयर का कंसेप्ट कितना इंपॉर्टेंट है। और ये कंसेप्ट की क्लैरिटी आपकी तभी हो पाएगी जब आप लेक्चर्स देखेंगे। मैं यहाँ पे आपको एमसीक्यू में केवल एक पॉइंट बता सकता हूँ उससे जुड़ा हुआ, मैं आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन नहीं कर सकता हूँ। डिटेल एक्सप्लेनेशन के लिए आपको लेक्चर देखना पड़ेगा और लेक्चर देखने के लिए आपको सारथी ज्वाइन करना पड़ेगा। चलिए, तो as per income tax act person includes, income tax act के हिसाब से पर्सन में क्या क्या आता है, तो मैंने आपको बताया था इनकम टैक्स में पर्सन की डिफिनीशन में एक इंडिविजुअल भी आता है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली भी आती है, लोकल अथॉरिटी भी आता है। ये सभी के सभी कहाँ आते हैं? इनकम टैक्स एक्ट में। इसके अलावा एसोसिएशन ऑफ पर्सन भी आता है, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल भी आता है, आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन भी आता है और other person, any other person भी इसमें इंक्लूड होता है। ठीक है, चलिए, तो पर्सन की डिफिनीशन में according to income tax act ये सभी के सभी आ जाएंगे, इंडिविजुअल भी आ जाएंगे, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली भी आ जाएगी और लोकल अथॉरिटी भी आ जाएगी, कंपनी भी आ जाती है आर्टिफिशियल पर्सन के डिफिनीशन। पर्सन में ही आर्टिफिशियल पर्सन भी होता है। अगला क्वेश्चन नंबर 15, ये भी मैंने आपको बताया था कि हिंदुस्तान में जो पूरा इनकम टैक्स का एडमिनिस्ट्रेशन है, हिंदी में हिंदुस्तान में जो पूरा आयकर अधिनियम का एडमिनिस्ट्रेशन है, प्रशासन है, ये देखने का काम हमारे देश में सीबीडीटी करती है। क्या करती, कौन करती है? सीबीडीटी। सीबीडीटी का मतलब क्या है? Central board of direct taxes. और ये काम किसके अंदर करती है? काम करती है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अंदर। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि बताइए सीबीडीटी किसके अंदर काम करती है, तो सीबीडीटी काम करती है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अंदर। और सीबीडीटी ही पूरा जो इनकम टैक्स का कंप्यूटेशन होता है, इनकम टैक्स का पूरा जो प्रोविजन वगैरह होता है उसको इंटरप्रेट करने का काम और उसको उसके हिसाब से टैक्स को कैलकुलेट करने का काम, कंप्यूट करने का काम ये central board of direct taxes ही करती है। ठीक है, हिंदी में सीबीडीटी का अर्थ क्या है? तो सीबीडीटी का अर्थ है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड। अगला question number 16, CBDT is controlled by, CBDT किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो सीबीडीटी हमेशा कंट्रोल की जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। मैंने आपको पहले ही बताया था लेक्चर में कि जो आपका इनकम टैक्स है ये एक सेंट्रल टैक्स है। सेंट्रल टैक्स का मतलब क्या है? इनकम टैक्स कोई स्टेट गवर्नमेंट नहीं लगा सकती, इनकम टैक्स लगाने की पावर केवल सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। अगर इनकम टैक्स लगाने की पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है तो सीबीडीटी को कंट्रोल करने की पावर किसके पास होगी? जाहिर है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही होगी, केंद्र सरकार के पास ही होगी। तो सीबीडीटी कंट्रोल की जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, question number 17, to be an ordinary ordinarily resident in India an individual must satisfy. अगर आप हिंदुस्तान के एक सामान्य रूप से निवासी होना चाहते हैं तो आपको कौन सी शर्तें पूरा करना होगा? तो आपको एक बेसिक कंडीशन और additional condition, one basic condition and both additional condition आपको सेटिस्फाई करनी पड़ेंगी। अब आप कहेंगे सर ये बेसिक कंडीशन और एडिशनल कंडीशन क्या होता है? तो इसके लिए एक चैप्टर है आपके सिलेबस में, residence and tax liability, chapter number third, उसमें आपको ये चीज़ बताई जाती है। अभी मैं आपको नहीं बता सकता हूँ, वो जो सारथी के स्टूडेंट्स हैं उनको बताया जा सकता है। आप बस इतना याद रखिए, जो यूट्यूब वाले स्टूडेंट हैं।
कि अगर एक इंसान को ऑर्डिनरी रेसिडेंट होना है इंडिया का तो उसको एक बेसिक कंडीशन फुलफिल करनी पड़ती है और साथ में दो एडिशनल कंडीशन फुलफिल करनी पड़ती है। मतलब आप एक बेसिक कंडीशन, एक सामान्य शर्त और इसके साथ साथ एक दो अतिरिक्त शर्तों को पूरा करते हैं तो आप इंडिया के ऑर्डिनरी रेसिडेंट माने जाते हैं, ठीक है। हाँ, एक चीज मैंने आपको और बताई थी इनकम टैक्स के लेक्चर में ही कि रेसिडेंट दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ऑर्डिनरी रेसिडेंट, एक होता है नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट। तो ऑर्डिनरी रेसिडेंट क्या होता है, नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट क्या होता है, ये आपको समझने के लिए सारथी ज्वाइन करना पड़ेगा। वहां पे आपको कंप्लीट लेक्चर, अभी मैं वो लेक्चर अभी शूट नहीं किया हूँ, वो लेक्चर मैं आपको बताने वाला हूँ आज। आई थिंक वो लाइव क्लास होगी जिसमें वो, वो जो टॉपिक है मैं वो कवर करूंगा। कल की लाइव क्लास में हमने एग्रीकल्चर इनकम जाना था, कल की परसों की लाइव क्लास में हमने ऐसे एग्रीकल्चर इनकम को खत्म किया था। आज हम शुरू करने वाले हैं सारथी में रेसिडेंट्स एंड टैक्स लाइबिलिटी, पूरा चैप्टर नंबर फोर खत्म हो जाएगा आज ही, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन है, a company has dash types of residential status. एक कंपनी के पास कितने आवासीय स्थिति के प्रकार हो सकते हैं? तो एक कंपनी के पास दो प्रकार के रेसिडेंशियल स्टेटस हो सकते हैं, एक हो सकता है रेसिडेंट और एक होता है नॉन रेसिडेंट। तो दो रेसिडेंशियल स्टेटस हो सकते हैं कंपनी के पास। अगर हिंदुस्तान में वो कंपनी है उसकी रेसिडेंशियल स्टेटस हो जाएगी इंडिया की, ठीक है। अगर वो हिंदु वो कंपनी कोई फॉरेन कंपनी है तो उसकी जो रेसिडेंस हो जाए रेसिडेंट हो जाएगी वो फॉरेन रेसिडेंट हो जाएगी, ठीक है। अगला question number nineteen, a citizen of India who goes abroad for the purpose of employment he must stay in India in the previous year for at least dash days to become a resident. यानी एक ऐसा इंसान, एक ऐसा भारत का नागरिक जो हिंदुस्तान को छोड़ के किसी और देश में चला जाता है, विदेश में चला जाता है, तो उसको पिछले वर्ष, मतलब जिस साल वो गया है उसके एक साल पहले कितने दिन हिंदुस्तान में रहना पड़ेगा उस वर्ष में रेसिडेंट कहलाने के लिए, तो उसको कम से कम एक सौ बयासी दिन अगर वो रहेगा तो उसको रेसिडेंट मान लिया जाएगा। ध्यान से समझिएगा, कोई ऐसा इंसान जो हिंदुस्तान का नागरिक है वो अब हिंदुस्तान को छोड़ के किसी और देश में चला गया है, लेकिन अगर वो पिछले वर्ष एक सौ बयासी दिन या फिर उससे अधिक दिन रहा है हिंदुस्तान में, तो उसको हिंदुस्तान का रेसिडेंट माना जाएगा इस ईयर के लिए, ठीक है। अगला है question number twenty, who is the assessee in case of H U F. H U F के मामले में निर्धारित कौन है, यानी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के लिए जो एसएससी होता है वो किसको माना जाता है। तो आपने हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का कंसेप्ट पढ़ा होगा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन फर्स्ट में, बीकॉम fist semester में पूछा गया कि बताइए एसएससी कौन होगा हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का। तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का सीनियर मोस्ट सिटीजन जो होता है, सीनियर मोस्ट मेंबर जो होता है वो होता है आपका कर्ता। तो कर्ता को ही हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का क्या माना जाता है, एसएससी माना जाता है टैक्स के कंप्यूटेशन के लिए। तो कर्ता is considered as assessee in case of Hindu undivided family, ठीक है।
अगला है question number 21, dividend from an Indian company is, एक भारतीय कंपनी से लाभांश टैक्सेबल है या नहीं है? तो जो आपको डिविडेंड मिलता है इंडिया में कंपनी के, अगर आपने कंपनी के शेयर्स खरीद रखे हैं तो शेयर्स पे अक्सर डिविडेंड देती है शेयर होल्डर्स को company, part of the nominal, nominal part of the profit, मतलब पूरे प्रॉफिट का एक छोटा सा हिस्सा जो शेयर होल्डर्स के बीच में बांटा जाता है वही डिविडेंड होता है। तो डिविडेंड हिंदुस्तान में टैक्सेबल है या नहीं है, इसके लिए बहुत डिटेल में चर्चा करनी पड़ेगी। अभी इस समय के हिसाब से बात करें तो इस समय डिविडेंड हिंदुस्तान में टैक्सेबल हो गई है, लेकिन कुछ साल पहले हिंदुस्तान में जो डिविडेंड की इनकम थी वो फुल्ली एग्जेम्प्टेड थी, मतलब डिविडेंड की जो इनकम है उस पर कोई टैक्स नहीं लगता, लेकिन अब टैक्सेबल हो गई है। लेकिन आपके लिए जो यूनिवर्सिटी आपके क्वेश्चंस पूछती है वो इतना रिसेंट क्वेश्चन नहीं पूछती है, ठीक है। अगर आपको रिसेंट याद रखना है तो अभी डिविडेंड टैक्सेबल हो गया, लेकिन पहले डिविडेंड टैक्सेबल नहीं था, फुल्ली एग्जेम्प्टेड था, ठीक है। चलिए अगला, expenditure incurred on exempted income is dash as deduction, यानी छूट प्राप्त आय पर किया गया व्यय डैश कटौती के रूप में कहा जाता है। तो अगर आपने एग्जेम्प्टेड इनकम पे कोई एक्सपेंडिचर किया है, मतलब कोई आपकी ऐसी इनकम है जो इनकम टैक्स में एग्जेम्प्ट कर दी गई है, जिसमें कहा गया कि इस पे टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन आप उस इनकम पे कुछ खर्चा कर रहे हैं, तो क्या वो खर्चा अलाउड होगा या not allowed होगा? तो खर्चा not allowed होगा। एग्जेम्प्टेड इनकम याद रखिएगा, एग्जेम्प्टेड इनकम पे किया गया एक्सपेंडिचर अलाउड नहीं होता है। The income which is exempted under the income tax act, अगर आप उस पर एक्सपेंडिचर कर रहे हैं तो आपका वो खर्चा अलाउड नहीं होगा इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से। हिंदी में छूट प्राप्त आय पर किया गया व्यय अनुमति नहीं है कि आप छूट प्राप्त आय पर, ऐसा आय जो छूट है, जिसकी छूट है इनकम टैक्स एक्ट में, उस पर आप कोई खर्च कर रहे हैं तो वो अलाउड नहीं है, उसके लिए आपको परमिशन नहीं दिया गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर 23, बस इतना ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे हम लोग। Income exempted from tax are stated in section dash of the income tax act. कर से मुक्त आय अनुभाग में बताई गई है, तो कर से मुक्त आय ऐसा इनकम जो एग्जेम्प्टेड है इनकम टैक्स एक्ट में, उसको कहाँ बताया गया? तो ऐसा इनकम जो एग्जेम्प्टेड है इनकम टैक्स एक्ट में, उसको बताया गया under section 10 of income tax act. याद रखिएगा, एग्जेम्प्टेड इनकम की बात की गई है इनकम टैक्स एक्ट यानी आयकर अधिनियम के सेक्शन 10 में। किसमें? सेक्शन 10 में बात किया गया है इनकम टैक्स एक्ट के एग्जेम्प्टेड इनकम के, ठीक है। अगला question number 24, income from salary is explained in the section.
जो इनकम फ्रॉम सैलरी है यानी वेतन से कमाई गई जो आय है उसको कहाँ डिफाइन किया गया है, तो वेतन से कमाई गई आय को बताया गया है section number 15 to section number 17 में। कहाँ बताया गया है? Section number 15 to section number 17 में। सेक्शन 15 से सेक्शन 17 में बताया गया कि इनकम फ्रॉम सैलरी किसे कहते हैं, इनकम फ्रॉम सैलरी पे टैक्स कैसे लगाया जाता है, सारी चीजें कहाँ बताई गई हैं, सेक्शन 15 टू सेक्शन 16 में इनकम फ्रॉम सैलरी को यानी वेतन से आय को समझाया गया है। Last question of this session, मेरा टारगेट था 20 क्वेश्चन डिस्कस करने का, लेकिन थोड़ा सा आपकी भी चिंता करनी है यूट्यूब वाले बच्चों की, तो मैं 25 क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ। लेकिन अगर आपको कंप्लीट क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है जिसमें आप डेढ़ डेढ़ सौ दो दो सौ एमसीक्यूज लगाएं और उन्हीं डेढ़ सौ एमसीक्यूज में से आपके एग्जैक्टली पचास एमसीक्यूज आपके सेमेस्टर एग्जाम में आए, तो जल्दी से जाइए targetgurukul ऐप को डाउनलोड करिए और वहां से सारथी को ज्वाइन करिए, क्योंकि सारथी के अंदर ही वो शक्ति है जो आपके सेमेस्टर एग्जाम की नैया को पार लगा सकता है। चाहे आप सेकेंड सेमेस्टर के हो, फोर्थ सेमेस्टर के हो, किसी भी सेमेस्टर के हो, आपके लिए सारथी बेस्ट ऑप्शन है और वही एक ऑप्शन है आपके यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस एग्जाम सेमेस्टर एग्जाम को बेहतरीन से बेहतरीन बनाने का। चलिए पूछा गया last question, salary is defined as per section. वेतन की अवहेलना किस धारा में की गई है, वेतन की, वेतन को परिभाषा, परिभाषित किस धारा में किया गया है, अवहेलना नहीं होगा यहाँ पे परिभाषित होगा, तो वेतन को परिभाषित किया गया है सेक्शन नंबर 17, सेक्शन नंबर 17 सबसेक्शन 1 में। कहाँ डिफाइन किया गया है सैलरी को? सेक्शन नंबर 17 सबसेक्शन 1 में डिफाइन किया गया सैलरी को। मैंने आपको पहले ही बताया था सेक्शन 15 टू सेक्शन 17 डील करता है इनकम फ्रॉम सैलरी से। उसमें जो सेक्शन नंबर 17 है और उसमें जो सब सेक्शन 1 है, यहाँ पे सैलरी का डिफिनीशन दिया गया है। डिफिनीशन मतलब सैलरी में क्या क्या इंक्लूड होगा, किसको सैलरी कहेंगे, ये डिफाइन किया गया है सेक्शन 17 सबसेक्शन 1 में। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए तो ये था आज का लेक्चर जिसमें हमने income tax law and account first के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट 25 एमसीक्यूज को डिस्कस किया। अगर आप और भी एमसीक्यूज डिस्कस करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि और भी एमसीक्यूज और भी सब्जेक्ट क्या हैं, फंडामेंटल्स ऑफ मार्केटिंग के, फंडामेंटल्स ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप के, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, तो आपको कुछ एमसीक्यूज हर सब्जेक्ट के 20-30 एमसीक्यूज प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। लेकिन उन 20-30 एमसीक्यूज से आपका एग्जाम बिल्कुल भी अच्छा नहीं जाने वाला। आपको बीकॉम थर्ड सेमेस्टर का रिजल्ट आपका बता रहा होगा। जो भी बच्चे केवल Target Semester यूट्यूब चैनल पर डिपेंडेंट है, मैं आपसे बार बार कहता हूं कि बस दो सौ उनचास रुपए का पेमेंट करना है और आपको सारथी मिल जाएगा। और वो पेमेंट नहीं है, वो एक तरह से आप समझ सकते हैं गुरु दक्षिणा है जो आप देते हैं एक गुरु को, ताकि वो गुरु आपको अच्छे से ज्ञान डिलीवर कर सके। देखिए हिंदुस्तान या फिर दुनिया में कोई भी इंसान अगर कोई भी काम कर रहा है तो उसका मकसद होता है कंसिडरेशन लेने का, लेकिन हमारा मकसद कंसिडरेशन लेने का नहीं है, हमारा मकसद है मैक्सिमम स्टूडेंट्स की हेल्प करने का। अगर आपने सारथी ज्वाइन किया है तो आपको बेनिफिट लग रहा होगा। बाकी पिछले सेमेस्टर में जो भी बच्चे ज्वाइन किए बीकॉम थर्ड सेमेस्टर के, सबका रिजल्ट 8 C G P, eight point five C G P A, ठीक है, ऐसा रिजल्ट आया है जिन्होंने ईमानदारी से पढ़ाई की थी। अच्छा, कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो सारथी ज्वाइन करते हैं लेकिन पढ़ते ही नहीं है, सोचते हैं ऐसे ही नंबर आ जाएगा। बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने वाला है। अगर आपने सारथी ज्वाइन कर लिया है, दो सौ उनचास रुपये मुझे दे दिया है, आपने पढ़ाई नहीं की है, तो मैं कोई जादू नहीं करने वाला हूँ कि आपके एग्जाम में नंबर आ जाएगा। आपको पढ़ना पड़ेगा। तो सारथी ज्वाइन करना बहुत जरूरी है और उससे भी ज्यादा जरूरी सारथी के कंटेंट को पढ़ना है। ठीक है, तो सारथी में जो भी कंटेंट डिलीवर किया जा रहा है, सारे एमसीक्यू, सारे वीडियोस ईमानदारी से देखना है। मैं दावे के साथ कहता हूं कि यूनिवर्सिटी उसके बाहर सोच नहीं पाएगी, ये मेरा वादा है आपसे। लेकिन बस प्रोवाइडेड आपको हर लेक्चर को पूरी ईमानदारी के साथ देखना है। ठीक है, चलिए, तो अभी तक सारथी ज्वाइन नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको targetgurukul मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां से सारथी ज्वाइन कर लीजिए। और Sarthi for BCom fourth semester का WhatsApp Group भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि WhatsApp Group में आपको तमाम अपडेट्स मिलते हैं और कुछ फ्री लेक्चर्स और कुछ फ्री एमसीक्यूज भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं बीकॉम 4th semester के WhatsApp Group में। तो Sarthi for BCom 4th semester का WhatsApp Group का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लिंक से WhatsApp Group को ज्वाइन कर लीजिए और targetgurukul ऐप के लिंक से आप targetgurukul ऐप को ज्वाइन कर लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए और वहां से आप सारथी ज्वाइन कर लीजिए। फिर देखिए सेमेस्टर एग्जाम की जितना भी डर आपके मन में है वो सारा डर खत्म हो जाएगा पूरी तरह से, ये मेरा वादा है आपसे। That's it students, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में fundamentals of marketing and entrepreneurship के एमसीक्यूज के साथ। अगर आप कमेंट करते हैं कमेंट सेक्शन में कि sir we want more MCQs, तो उन एमसीक्यूज को भी डिस्कस किया जाएगा, लेकिन लिमिटेड एमसीक्यूज को हम डिस्कस कर सकते हैं बिकॉज आप समझ सकते हैं। तो आप लोग जल्दी से targetgurukul मोबाइल ऐप को डाउनलोड करिए और जल्दी से कमेंट कर दीजिए कमेंट सेक्शन में कि आपको किस किस सब्जेक्ट के एमसीक्यूज चाहिए, तो 20-30 एमसीक्यूज हर सब्जेक्ट के आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, आप बिल्कुल भी निश्चिंत रहें। और जो पीवाईक्यूज का प्रॉब्लम है, पीवाईक्यूज के लिए भी आपको सारथी में पीवाईक्यूज का पूरा वीडियो सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जा रहा है और यूट्यूब पे भी प्रोवाइड किया जाएगा वीडियो सॉल्यूशन, लेकिन सारे पीवाईक्यूज का नहीं, कुछ ही पीवाईक्यूज का प्रोवाइड किया जाएगा। तो अगर आपको सारे पीवाईक्यूज चाहिए, सब कुछ चाहिए, तो उसके लिए आप सारथी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर आपको केवल लिमिटेड कंटेंट पढ़ना है और वही 5 सी जी पी ए 4 सी जी पी ए लाना है, बस कैसे भी करके खींच खींच के पास होना है, हो सकता है फेल भी हो जाए आप, जो स्थिति है इस बार सब्जेक्ट की, क्योंकि सब्जेक्ट इस बार बड़ा हार्ड है, इनकम टैक्स जो आपकी जिंदगी में पहली बार आप सुन रहे होंगे, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि आप में से कोई भी स्टूडेंट फेल हो, तो थोड़ा सीरियस हो जाइए और सारथी को ज्वाइन कर लीजिए। इसके अलावा जो यूट्यूब पे वीडियोज आ रहा है उसको भी पूरी ईमानदारी के साथ देखिए और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपको कौन-कौन से लेक्चर्स के एमसीक्यूज, कौन-कौन से सब्जेक्ट के एमसीक्यूज चाहिए। That's it, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए पूरी ऊर्जा के साथ, पूरी शिद्दत के साथ।